Hello everyone, welcome to ixambee, the only platform that makes your preparation 50% faster. Government job पाना मुश्किल है या नहीं, ये प्रश्न आप शायद मेरे से अच्छा बता देंगे, बोलेंगे भाई हमको पता है, एग्जाम हम दे रहे हैं, आपने एक ज़माने में दिया था तब तो आसान था, ऐसा लोग बोलते हैं। हम डिबेट नहीं कर रहे उस बात पे, कुछ डेटा पे बात करते हैं। देखिए 55 lakh candidate apply for SSC MTS, जिसमें आपको चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी, चौकीदार, सफाई कर्मचारी, माली, गेटकीपर आदि बनने के लिए अपॉर्चुनिटी मिलती है। वहां पे न्यूनतम क्वालिफिकेशन 10वीं पास है, लेकिन आज बहुत ग्रेजुएट भर रहे हैं और ये नंबर बढ़ता जा रहा है। अगर आप देखेंगे पिछले 3 सालों का ट्रेंड, तो government जॉब निकालना मुश्किल है। ये प्रूव करने के लिए और कितना डेटा चाहिए। पिछले 7 साल का डेटा देख लीजिए, ये तो और इंटरेस्टिंग है। 22 करोड़ एप्लीकेंट, कुछ ज्यादा ही नहीं हो गए, 22 करोड़, 22 करोड़ एप्लीकेंट और सिलेक्शन कितने का हुआ, 7.22 लाख। कितना हुआ परसेंटेज जिनका सिलेक्शन हुआ, 0.33। जी हाँ, 1% लोगों का भी सिलेक्शन नहीं होता है। और क्या फैक्ट चाहिए ये जानने के लिए कि government जॉब निकालना मुश्किल है। इसमें भी अलग-अलग एग्जाम में देखिए 0.07% से 0.8% तक है। 0.07 यानी कि 0.1% से भी नीचे है ये, और ये भी जहां हाई मान लीजिए परसेंटेज, वहां भी 1% पूरा नहीं है। फैक्ट है और फैक्ट, लेकिन आपको इनको बड़े ध्यान से अपने करियर के लिए इस्तेमाल करना है। एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है, कई बार लोगों को लगता है इंडिया में ना government जॉब शायद बहुत ज़्यादा है, आने वाले टाइम में ये कम हो जाएंगी। तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट फैक्ट बताता है, पहली बात तो हमारे यहाँ जॉब बहुत ज़्यादा है नहीं, 1000 लोगों में 16 आदमी ही government जॉब कर रहा है। अगर आप कंपेयर कर लो यूएस से, हर बात में हम वहीं से कंपेयर करते हैं ना पहले, तो 77 लोग, 1000 लोगों में 77 लोग, तो करीब करीब 5 गुना। और अगर आप बात कर लो नॉर्वे में, ये नॉर्वे, स्वीडन, यहाँ पर आपने हमेशा देखा होगा ना ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में और डेवलपमेंट में ये कंट्रीज बहुत आगे हैं। यहाँ पे करीब करीब हमसे 10 गुना आदमी government में जॉब कर रहा है हमारे देश से। तो भाई क्यों होने वाला है फ्यूचर में हमारे देश में government जॉब में Recruitment कम? कोई लॉजिक नहीं है इस बात का। अगर आप ये देखोगे वैकेंसीज हैं, बिल्कुल हैं, पोस्ट खाली पड़ी है, वो भी सच्चाई है। बहुत सारा डेटा गूगल करके मिल जाएगा, बट ज़रूरत नहीं है, इतना काफ़ी है समझने के लिए कि वैकेंसीज हैं, बट चाहे वो सेंट्रल government हो चाहे वो स्टेट government, वहाँ पे भरी नहीं गई है। और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि हमारे यहाँ पे सरकारी में भी कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉयमेंट बढ़ता जा रहा है। देखिए आप, जो कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉयमेंट है, आपको मालूम है, चाहे वो डॉक्टर्स हों, चाहे वो टीचर्स हों, चाहे वो अकाउंटेंट हों, चाहे वो सिक्योरिटी गार्ड हों, चाहे वो बैंक हो या एलआईसी हो, सब जगह कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉयमेंट बढ़ता जा रहा है। तो जो जॉब सिक्योरिटी होती है government जॉब में, कॉन्ट्रेक्चुअल में तो आती नहीं है। सरकार एकदम कंफ्यूज्ड, शायद ये कंफ्यूजन जानबूझ के भी किया हुआ हो, या सरकार एक बड़ा सिस्टम होती है, अपने तरीके से सोचती है, हर डिपार्टमेंट अपने तरीके से सोचता है। तो एक और आती हैं अग्निपथ जैसी योजनाएँ, जहाँ पर नौकरियाँ तो निकलती हैं, अब सरकार को लोग तो चाहिए, because there is a strong man power required in defence, in railway, अब वो भरनी भी है, लेकिन उसका खर्चा भी है। तो आप थोड़े टाइम के लिए नौकरी पर रख लो, उसके बाद उनको लाइफ लॉन्ग पेंशन देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दूसरी ओर अब यूपी government का ये आप देखिए, भाई सरकार अगर सरकार में भर्ती नहीं कर पा रही तो क्या हो गया, लोगों को रोजगार देने के लिए उनकी हेल्प तो कर सकती है। 1700 लोगों को प्राइवेट कंपनी में नौकरी दिलाने के लिए उन्होंने जो है अरेंजमेंट किया कि हम जो है कुछ ऐसे जॉब फेयर करेंगे जहाँ पे 27 कंपनीज है, कंपनीज को लाएँगे, प्राइवेट में नौकरी दिलाएँगे। नौकरी तो नौकरी है, बेरोजगार को क्या चाहिए, पहले नौकरी। हमारी भी वही हालत थी। और सरकार क्या कर रही है, Disinvestment कर रही है। Disinvestment पब्लिक सेक्टर यूनिट्स का सबसे बड़ा एग्जांपल आजकल है एयर इंडिया, रिसेंट टाइम में जो बड़ी कंपनी हुई है। कुछ कंपनी टोटली प्राइवेट हो जाती हैं इसमें। कई बार disinvestment certain percentage of the share holding का होता है, जैसे एलआईसी के केस में आईपीओ लाया गया तो सरकार का जो परसेंटेज था एलआईसी में, जो होल्डिंग थी वो कम हो गई, लेकिन अभी एलआईसी का मेजर स्टेक government के पास है। ये सबको फैसिलिटेट करने के लिए रूल्स भी बदले जा रहे हैं, बिकॉज ये Disinvestment जो है लंबा प्लान है। पिछले सात साल में अगर आप, नौ साल में अगर आप देखेंगे, चार लाख करोड़ का Disinvestment कर चुकी है government, और आगे भी प्लान है, ये करते रहेंगे। अब कंफ्यूजन क्यों है? प्रधानमंत्री जी ने बोला दस लाख लोगों को वो सरकार में भी रोजगार देंगे।
तो प्राइवेट भी है, Disinvestment भी है, कॉन्ट्रैक्चुअल भी है और सरकार में भी Recruitment होगा। और जो Data बताता है कि हमारे यहाँ पे केवल 16 लोग हैं हजार लोगों में जो सरकार में नौकरी कर रहे हैं, वो भी क्लियरली बोलता है कि there is an opportunity, public sector recruitment will continue to happen because there are many work which can only be done by the government. तो ऐसा नहीं है कि फ्यूचर में सरकारी नौकरियाँ नहीं होंगी। आपको अपने करियर का डिसीजन लेना है। तो Data हर टाइप का मिलेगा, Data हर साल थोड़ा-थोड़ा बदल भी जाएगा, बट आपका करियर डिसीजन Data, स्टैटिस्टिक्स और आंकड़ों से नहीं होने वाला है। आपको लेना है अपना करियर डिसीजन अपनी एबिलिटीज से। सबसे पहले आप करो mock test, आप जान लो कि भाई आपकी तैयारी क्या है, मेरा लेवल क्या है। उसके बाद आप देखो आपको करनी है सरकारी नौकरी या नहीं, लग रहा है यार हो गया अभी मुझे जॉब चाहिए, प्राइवेट जॉब। प्राइवेट जॉब अगर करनी है, इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, वहाँ आप अपने प्रोफाइल डिटेल भेजिए, हम आपको बताएँगे what next can be done for private sector job, for government job. Continue attempting mock test at ixambee. All the best, मिलते हैं अगले वीडियो में।